हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Rahul Jain FinTech. So friends, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और आप चाहते हैं कि बच्चों के लिए एजुकेशन प्लानिंग करना या बच्चों के लिए एक ऐसा फंड क्रिएट करना जिससे कि आप बच्चों के लिए बिजनेस प्लान कर सकते हैं, बच्चों की मैरिज प्लान कर सकते हैं या फिर बच्चों की हायर स्टडीज भी प्लान कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूं एलआईसी के jeevan tarun plan के बारे में। यह है आपके बच्चों के लिए जो कि आप इन्वेस्टमेंट करके बच्चों के लिए अच्छी खासी रिटर्न्स को इकट्ठा कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं बच्चों की रिटर्न्स को इकट्ठा करना तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे कि आगे जाने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि एलआईसी का तरुण प्लान कैसे काम करता है और आपके बच्चों को कैसे बेनिफिशियल दे सकता है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे प्लान के बाइफर्केशन की, मतलब कि प्लान के एलिजिबिलिटी की, कौन-कौन पर्सन या कौन-कौन चाइल्ड है जो कि इस प्लान को ले सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रीमियम मोड की। अब प्रीमियम मोड में आप इसमें monthly, quarterly, half yearly, yearly या नैश के थ्रू भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि बच्चों का जो प्लान है आप इसमें मंथली इन्वेस्टमेंट करें, आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट लगे, नैश लगे, तो ये भी आपके लिए पॉसिबल है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर है पॉलिसी टर्म का। अब यहाँ पर अगर हम बात करें पॉलिसी टर्म का, सो 25 इयर्स का पॉलिसी टर्म यहाँ पर फिक्स है, मतलब कि जब एज बच्चे की 25 साल हो जाएगी उस टाइम पे पॉलिसी जो है मैच्योर हो जाएगी, मतलब कि 25 साल की एज तक ही आप इस प्लान को बच्चे की एज पर ले सकते हैं। बात करते हैं minimum entry age. Minimum entry age है यहाँ पर 90 डेज, जिसको हम बोल सकते हैं कि 3 मंथ, मतलब कि बच्चा अगर 3 मंथ का है तो भी आप इस प्लान को ऑप्ट कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए। बात करते हैं यहाँ पर मैक्सिमम एज की। मैक्सिमम एंट्री एज यहाँ पर आती है, मैक्सिमम एंट्री एज है यहाँ पर 12 इयर्स की, मतलब कि जब आपका बच्चा 12 साल का हो जाएगा तभी आप ये प्लान चूज कर सकते हैं। उससे ज़्यादा एज का अगर बच्चा है तो आप इस प्लान को ऑप्ट नहीं कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर मैक्सिमम मैच्योरिटी एज की, सो जो कि होती है 25, मतलब कि जो फिक्स पॉलिसी टर्म है माइनस चाइल्ड एज। अब मान लीजिए आपके घर में अगर 3 साल का बच्चा है, सो 25 माइनस 3 साल अगर हम करते हैं तो वो हो जाता है 22। अगर मान लीजिए आपकी घर में 25 माइनस 7 ईयर्स का बच्चा है तो वो हो जाता है 18 ईयर्स। तो आपकी पॉलिसी का जो ड्यूरेशन होगा, पॉलिसी टर्म जो होगी वो होगी 18 ईयर्स की। सो इसी तरीके से आप अपनी पॉलिसी को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। मिनिमम सम इश्यूड यहाँ पर आता है 1 लाख, मतलब कि आप 1 लाख रुपए का रिस्क कवर वाला प्लान इसके अंदर ले सकते हैं। एंड मैक्सिमम अगर हम बात करें मैक्सिमम सम इश्यूड की, सो यहाँ पर नो लिमिट है। आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के हिसाब से, आप अपने बजट के हिसाब से या बच्चों की मैच्योरिटी प्लानिंग के हिसाब से, आप अपने हिसाब से यहाँ पर सम इश्यूड को चूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया कि ये एलिजिबिलिटी है आपको इस प्लान को लेने के लिए, तो ये एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग ही आप प्लान को ऑप्ट कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं प्लान के बेनिफिट्स की। प्लान के बेनिफिट्स में सबसे पहले हम बात करेंगे सर्वाइवल की, मतलब कि अगर हम सर्वाइवल रहता है तो आपको मैच्योरिटी पे क्या बेनिफिट मिलेगा। सबसे पहले होता है सम इश्यूड, Bonus and final additional bonus. अब सम एश्योर्ड तो वो है कि जो आपने पॉलिसी का ऑप्शन चूज किया, मान लीजिए 10 लाख की पॉलिसी ऑप्शन चूज करते हैं, सो आपको मैच्योरिटी पे 10 लाख तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में आपको कंपनी का प्रॉफिट भी मिलता है। अब हम बात कर रहे हैं बोनस की। कंपनी का जो बोनस होता है वो कंपनी हर साल जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करती है अपने प्रॉफिट में से कुछ पार्ट जो है वो पॉलिसी होल्डर के साथ डिस्ट्रीब्यूट करती है, और ये जो पार्ट होता है ये आपको बोनस के रूप में आपकी पॉलिसी में ऐड होकर वापस मिल जाता है। बात करते हैं फाइनल एडिशनल बोनस की। अब ये फाइनल एडिशनल बोनस क्या है? कंपनी कहती है कि अगर आप 15 साल से ज्यादा की पॉलिसी ड्यूरेशन लेते हैं सो यहां पर आपको एक लॉयल्टी बोनस मिलता है, मतलब कि आप कंपनी के साथ लॉयल हैं, और इस बोनस को हम बोलते हैं फाइनल एडिशनल बोनस, जो कि 15 साल की पॉलिसी से ज्यादा होता है तो ही आपको एप्लीकेबल होता है। बात करते हैं पॉलिसी में सरेंडर वैल्यू की। आफ्टर 2 ईयर्स, मतलब कि 2 साल पॉलिसी रन करने के बाद अगर आप पॉलिसी को सरेंडर कराना चाहते हैं, पैसा को वापस लेना चाहते हैं, सो आप पॉलिसी को सरेंडर करके अपना पैसा वापस ले सकते हैं। कंपनी आपको ऑप्शन देती है यहाँ पर लोन फैसिलिटीज की। अगर आप 2 साल पॉलिसी को रन कर लेते हैं सो आफ्टर 2 इयर्स भी आप पॉलिसी के अंदर लोन फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं और आपकी पॉलिसी साथ साथ कंटिन्यू भी रह सकती है। इसके बाद बात करेंगे इनकम टैक्स के बेनिफिट की। अब आप में से बहुत सारे लोग मुझे प्रीवियस वीडियोस में क्वेश्चन करते हैं कि कौन कौन सा प्लान है सर जो इनकम टैक्स का बेनिफिट देता है। हालांकि ये जो jeevan tarun plan है इसके अंदर भी आपको इनकम टैक्स का बेनिफिट मिल जाता है। जो भी आप प्रीमियम दे रहे हैं उसका टैक्स बेनिफिट आपको मिलता है अंडर सेक्शन 80C, मतलब कि जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मान लीजिए आपने 1 लाख रुपए साल का इन्वेस्ट किया, सो 1 लाख का टैक्स रिबेट आप यहां पर 80C section में ले सकते हैं। बात करते हैं मैच्योरिटी की। सो मैच्योरिटी के अंदर अंडर सेक्शन 10(10D में आपको इसका बेनिफिट मिलता है, मतलब जो भी पैसा आपको इन रिटर्न्स वापस मिलता है एलआईसी ऑफ इंडिया से, 100% आपको इसका मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है अंडर सेक्शन 10(10D के अंदर। सो फ्रेंड्स यहां पर आपको बेनिफिट मिल जाता है नेक्स्ट डेथ बेनिफिट, मतलब कि इन केस अगर आपके पॉलिसी होल्डर या मतलब कि प्रपोजर के साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, सो यहां पर आप देखेंगे कि सम एश्योर्ड बोनस और फाइनल एडिशनल आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है डेथ बेनिफिट में, और 125% ऑफ ऑल प्रीमियम पेड, जो भी हायर साइड होता है उसका बेनिफिट आपके नॉमिनी को मिल जाता है। सो फ्रेंड्स ये सारे बेनिफिट्स हैं जो कि आपके इस प्लान डिटेल के अंदर आते हैं। अब हम बात करेंगे कि इस प्लान के अंदर कुछ मनी बैक ऑप्शंस हैं, तो एक बार उसको भी समझ लेते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे इलस्ट्रेशंस की। सो फ्रेंड्स हो सकता है हल्की सी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो, बट अगर आप अपने बच्चों के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, प्लानिंग करना चाहते हैं, सो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, because थोड़ा सा लंबा हो सकता है, जस्ट because क्योंकि आप इस प्लान को अगर नहीं समझेंगे तो आप इस प्लान के अंदर इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम समझते हैं कि इसमें मनी बैक ऑप्शंस क्या हैं। मनी बैक ऑप्शंस अगर आप यहां पर ऑप्ट करना चाहते हैं सो आपको समझना है कि कौन कौन से मनी बैक ऑप्शंस यहां पर अवेलेबल हैं। पहला मनी बैक ऑप्शन है जिसको हम बोल रहे हैं नो मनी बैक ऑप्शंस, मतलब कि ऑप्शन 1 जिसको हम बोलते हैं। ऑप्शन 2 के अंदर 5% of the money back option and option 3 के अंदर 10% एंड ऑप्शन 4 में 15%। अब ये आपकी पॉलिसी में कैसे काम करता है, क्या क्या बेनिफिट इसमें मिलते हैं, वो एक बार समझ लेते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए आप मान लीजिए 10 लाख रुपए की एक पॉलिसी ले रहे हैं जिसका सम एश्योर्ड है 10 लाख रुपए। अब आपने एग्जाम्पल के लिए यहां पर थर्ड ऑप्शन चूज कर लिया जो कि है 10% of the money back option. तो इसका मतलब यह है कि यहां पर आपको बच्चे की एज 20 साल जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी, 21 साल, 22 साल, 23 साल, तेईस साल एंड चौबीस साल। जैसे ही बच्चे की ये बीस साल से चौबीस साल की एज कंप्लीट होती चली जाएगी, सो एवरी ईयर आपको यहाँ पर टेन परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड, मतलब कि एक लाख रुपए का बेनिफिट मिलता रहेगा। वन लाख रुपीस का पर एनम बेनिफिट मिलेगा, जो कि आपका सम एश्योर्ड का टेन परसेंट होता है, राइट। सो जैसा कि आपको मैंने बताया कि बच्चे की साल, बच्चे की बीस साल की एज, इक्कीस साल की, बाईस साल की, तेईस साल की और चौबीस साल की, जैसे ही बच्चे की एज ये कंप्लीट होनी शुरू हो जाएगी उसके बाद आपको यहाँ पर ten percent of the sum assured, जितने का प्लान आप चूज करोगे उसका दस परसेंट रेगुलर इंटरवल्स पे बच्चे को वापस मिलता रहेगा। अब ये पैसा आप कहाँ यूज कर सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं? मान लीजिए आपको पता है कि आपके बच्चे की एज बीस साल इक्कीस साल पे कहीं ना कहीं ग्रेजुएशन पे होगी, या फिर उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन भी प्लान होगा, उसके बाद हो सकता है कि बच्चे को कोई और स्टडीज करनी हो, तो वो जो सारा पैसा आपको यहाँ पर मनी बैक के रूप में, गारंटीड मनी बैक के रूप में मिल रहा है, तो ये फंड्स को आप अपने बच्चे की हायर एजुकेशन के लिए या फिर बच्चों की एजुकेशन के लिए यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आपका एजुकेशन प्लान काम करता है कि आपको एवरी फाइव ईयर्स, मतलब कि हर साल आपको यहाँ पर ten percent of the sum assured मिल रहा है। अगर आप चाहते हो कि इससे ज्यादा वाला अमाउंट मिले तो आप यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन चूज कर सकते हैं, जिसमें कि fifteen percent of the sum assured है, मतलब कि आपकी पॉलिसी अगर दस लाख है तो आपके बच्चे को यहाँ पर one point five lakh rupees every year मिलना शुरू हो जाएगा, जो कि बीस साल, इक्कीस साल, बाईस साल, तेईस साल, चौबीस साल मिलता रहता है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको मनी बैक ऑप्शन समझ आ गया, बट आपको समझना है कि ये प्लान उसके अलावा भी क्या-क्या बेनिफिट देता है, किस तरीके से काम करता है, कितना प्रीमियम देना है और कितना आपको यहाँ पर मैच्योरिटी बेनिफिट मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स एक बार इलस्ट्रेशन समझते हैं जिससे कि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन समझ आ जाए और इसमें क्या-क्या डेथ बेनिफिट है तो वो भी एक बार आपको इसमें समझ आ जाए। फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं एक इलस्ट्रेशन की, जिससे कि आपको समझ आ जाए कि किस तरीके से प्लान कंप्लीट काम करता है और आप अपने बच्चे के लिए इस प्लान को ऑप्ट कर सकते हैं। सो बात करते हैं मिस्टर राम की। अब मान लेते हैं कि एक बच्चे है जो कि मिस्टर राम है और उनकी एज है 90 डेज, मतलब कि लगभग थ्री मंथ का कंप्लीट हुआ है अभी, और थ्री मंथ कंप्लीट होने के बाद ये प्लान वो बच्चा अपने लिए, मतलब उनकी फैमिली बच्चे के लिए ले रही है। अब सम एश्योर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सम एश्योर्ड ले लेते हैं हम टेन लैक्स का, और इसमें हम ऑप्शन ले रहे हैं मनी बैक ऑप्शन, जो कि है option three, ten percent of money back, ten percent of sum assured है, मतलब कि मनी बैक ऑप्शन। और इसके अंदर आपको जैसा कि मैंने बताया राम की एज जो है थ्री मंथ है और सम एश्योर्ड टेन लैक्स है। सो ये किस तरीके से काम करेगा एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। थ्री मंथ बच्चे की एज है और जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया था कि ट्वेंटी फाइव ईयर तक ये प्लान बच्चे की एज पर काम करता है। अब यहाँ पर आपको समझना है कि twenty four, twenty three, twenty two, twenty one and twenty. अब बच्चे की एज ट्वेंटी से लेकर यहाँ पर आपको ten percent of the sum assured मिलना शुरू हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पर भी मिलेगा, यहाँ पर भी मिलेगा, यहाँ पर भी मिलेगा, यहाँ पर भी मिलेगा और यहाँ पर भी। इन पांच सालों में आपको टेन परसेंट ऑफ सम इंश्योर्ड मिलता है, जो कि गारंटीड अमाउंट है, जो कि आपकी पॉलिसी दस लाख की है तो एक लाख रुपए एवरी ईयर होगा, पर एनम होगा, जो कि आपको गारंटीड 20 साल की एज पे, 21 साल की एज पे, 22 साल, 23 साल और 24 साल की एज पे मिलेगा। अब इस प्लान के अंदर अगर हम प्रीमियम की बात करें तो आप मान के चलिए मोटा मोटा forty five thousand rupees yearly premium होगा, जो कि आपको पॉलिसी के 20 इयर्स तक पे करना है। मतलब कि जब तक बच्चे को सर्वाइवल बेनिफिट चालू नहीं हो रहा है, जब तक बच्चे को मनी बैक मिलना चालू नहीं हो रहा है, तब तक ही प्रीमियम आपको पे करना है। पे ओनली 20 इयर्स, because 0 साल से स्टार्ट किया और 20 इयर्स तक बच्चे को मनी बैक मिल रहा है, सो 20 साल हमें पे करना है, 20 इयर्स, राइट। इसके बाद आपको कोई भी प्रीमियम पे करने की जरूरत नहीं है, तो इसको हम ये भी बोल सकते हैं रिलैक्सेशन पीरियड, ठीक है। सो यहाँ पर आपके पॉलिसी के अंदर रिलैक्सेशन पीरियड है, आपको फर्दर प्रीमियम देने की जरूरत नहीं है। फाइनल मैच्योरिटी आपको मिलती है 25 इयर्स पे। अब फाइनल मैच्योरिटी कैसे कैलकुलेट होगी आपको मैं एक बार समझाता हूं कि आपने यहाँ पर 10% का मनी बैक ले लिया, इसी तरीके से यहाँ पर लिया, यहाँ पर लिया, यहाँ पर लिया, यहाँ पर आपने 1 2 3 4 5, 5 मनी बैक ले लिए। सो आपको 50% ऑफ सम एश्योर्ड जो है आपने ऑलरेडी अवेल कर लिया। तो यहाँ पर आपको मैच्योरिटी पे क्या बेनिफिट मिलता है, आपको मैच्योरिटी पे बेनिफिट मिलता है 100% ऑफ सम एश्योर्ड, लेकिन 50% आप अवेल कर चुके हैं तो आपको 50% ऑफ सम एश्योर्ड मिलेगा मैच्योरिटी पे, प्लस 25 साल का जो कंपनी का बोनस है वो मिलेगा, प्लस 25 साल का फाइनल एडिशनल बोनस वो मिलेगा। अगर मैं इसको आज की कैलकुलेशन के हिसाब से कैलकुलेट करके बताऊं, जो कंपनी आज प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करती है अपने पॉलिसी होल्डर्स को, तो ये अमाउंट लगभग बन जाता है 20,25,000 के आसपास। मतलब कि सवा बीस लाख रुपए आपके बच्चे को at the end of the policy term, जब बच्चे की एज 25 साल हो जाएगी तो ये पैसा पूरा का पूरा आपके बच्चे को मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये आपको समझना है कि ये प्लान किस तरीके से आपको प्रीमियम के अगेंस्ट मैच्योरिटी का बेनिफिट देता है, आपको कब कब कितने कितने इंटरवल्स पे कितना पैसा वापस मिल रहा है। सो आप यहाँ पर 45,000 दे रहे हैं 20 साल तक, अब ये कैलकुलेट कर सकते हैं बीसवें साल से आपको एक एक लाख रुपए मिलना शुरू हो जाएगा अगले 5 साल पे, और मैच्योरिटी पे फाइनल सवा बीस लाख रुपए बच्चे की हायर एजुकेशन, मैरिज प्लानिंग या फिर जो भी आप प्लानिंग करना चाहते हैं बच्चे के साथ, वो आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं इस वाले प्लान के अंदर। अब जैसा कि मैंने बताया कि आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इसका आपको बेनिफिट मिलता है एटीसी में, इसका आप टैक्स रिबेट ले सकते हैं, और जो भी आपको मनी बैक मिले हैं या फिर मैच्योरिटी मिली है अंडर सेक्शन 10(10D में इसका आपको बेनिफिट मिल जाता है, आपको कोई भी इनकम टैक्स पे करने की इसमें जरूरत नहीं होगी। बात करते हैं आगे कि अगर इन केस, क्योंकि यहाँ पर प्रपोजर जो है चाइल्ड है, हालांकि मतलब ये बोला जाता है, बताया जाता है कि हम बच्चे की मिसहैपनिंग की बात ना करें, बट फिर भी अगर प्रपोजर यहाँ पर बच्चा है तो हम आपको इसका बेनिफिट की बात करेंगे, क्योंकि इस प्लान के अंदर बच्चे की नॉर्मल मिसहैपनिंग पे आफ्टर 2 इयर्स, मतलब कि अगर बच्चा जिस टाइम पे पॉलिसी पे एंटर हो रहा है तो 2 साल तक यहाँ पर रिस्क कवर का बेनिफिट नहीं होता।
राइट। तो तीसरे साल से बच्चे को रिस्क कवर का बेनिफिट मिलता है जो कि होता है sum assured bonus plus final additional bonus if any. Final additional bonus loyalty bonus होता है, पंद्रह साल के बाद मिलता है। तो यहाँ पर सम एश्योर्ड है दस लाख की और बाकी है बोनस। अगर तीन साल के बाद मिसहैपनिंग होती है तो तीन साल का बोनस, राइट। सो इसी तरीके से अगर हम बात करें एक्सीडेंटल डेथ की, यहाँ पर मिलता है डबल सम एश्योर्ड प्रपोजर को, मतलब फैमिली मेंबर्स को, प्लस बोनस और final additional bonus if any. So friends, इसके अंदर ये प्लान का बेनिफिट है कि अगर आप प्रीमियम देते हैं तो आपको मैच्योरिटी पे क्या-क्या बेनिफिट मिल रहा है, सर्वाइवल बेनिफिट क्या मिल रहा है, बच्चे के लिए आप हायर एजुकेशन प्लान करना चाहते हैं, आप बच्चे की एजुकेशन को प्लान करना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट सुटेबल ऑप्शन हो सकता है। इसके अलावा आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एटीसी में आपको बेनिफिट मिल रहा है, जो आपको पैसा वापस मिल रहा है अंडर सेक्शन टेन टेन डी के अंदर भी उसका टैक्स बेनिफिट आप ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये प्लान आपका किस तरीके से काम करता है आपने ऑलरेडी देखा। बाकी आप क्या कर सकते हैं, आपके घर में अगर छोटे बच्चे हैं, आप चाहते हैं कि अपने बच्चों के लिए ये प्लान ऑप्ट करें, तो आप हमारी टीम से फ्री इलस्ट्रेशन अवेल कर सकते हैं। या आप चाहते हैं कि मेरे से डायरेक्टली बात करें या मेरे से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन लेना चाहते हैं, सो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे जा सकते हैं और free of cost consultation call भी बुक कर सकते हैं। अगर आप मेरे से ऑफलाइन कंसल्टेशन चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इस प्लान के अंदर अपने बच्चे के लिए इन्वेस्टमेंट करना, सो आप मेरे से ऑफलाइन कंसल्टेशन भी ले, ले सकते हैं। अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो आप ऑफलाइन कंसल्टेशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। सो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप मेरी टीम से बात कर सकते हैं और ऑफलाइन कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। हालांकि आप चाहते हैं कि आप ऑनलाइन कंसल्टेशन लें या फिर फ्री रजिस्ट्रेशन अवेल करें, सो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप अभी के अभी कॉल करें या फिर हमारे इस नंबर पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं और अपनी फ्री कंसल्टेशन या फिर फ्री इलस्ट्रेशन को अवेल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे कि और भी लोगों को पता चल सके कि एलआईसी का jeevan tarun plan आपके बच्चे के लिए कैसे बेनिफिशियल हो सकता है। हालांकि बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी jeevan tarun के अंदर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, लेकिन कुछ लोगों को अभी भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं पता। सो उन सभी लोगों के साथ इस प्लान को शेयर करें जिससे कि उनको भी पता चल जाए कि jeevan tarun plan के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट करके कितना रिटर्न्स मिल जाता है। या फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने ऑलरेडी प्लान तो ले लिया है लेकिन उनके पास कोई फ्री इलस्ट्रेशन नहीं है इस प्लान की, तो भी आप अपने ऑलरेडी प्लान लेने के बावजूद भी आप फ्री इलस्ट्रेशन अवेल कर सकते हैं। क्या करना है, स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें और हमारी टीम से ऑलरेडी लिए हुए प्लान का भी फ्री इलस्ट्रेशन अवेल करें।